Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ, साइकोथेरेपिस्ट हूँ, हिप्नोथेरेपिस्ट हूँ और Kelkar Tulankar psychiatry nursing home Ghodbunder Thane Mumbai Maharashtra में एज अ साइकेट्रिस्ट कई सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। आज हम seizure disorder यानी epilepsy के दूसरे भाग के बारे में बात करेंगे। पहले वीडियो में मैंने डिसऑर्डर होता क्या है और उसके प्रकार क्या है, किस कारण की वजह से होता है, ये मैंने डिस्कस किया था। आज मैं आपको जनरलाइज्ड seizures जो है उसके बारे में जानकारी दूंगी, फिर उसका इन्वेस्टिगेशंस क्या क्या है, treatment क्या क्या है, उसके बारे में बताऊंगी। तो जनरलाइज्ड जो मैंने कहा था कि अलग अलग टाइप्स है, वैसा एक जनरलाइज्ड seizure disorder भी टाइप है। इसमें क्या होता है कि आ, वो इंसान जो है वो बेहोश हो जाता है, उसको ऐसे ऐसे करके झटके आते हैं, पैर में भी ऐसे झटके आते हैं, पैर टेढ़े हो जाते हैं, मुंह टेढ़ा हो जाता है, आंखें ऊपर चले जाती है और दांत अपने एक दूसरे पे लग जाते हैं, मुंह से झाग आने लगता है और आ, ऐसा एक दो तीन मिनट के लिए होता है और बाद में वो बेहोश पड़ा रहता है। लेकिन वो झटके जो आते हैं वो इतने ज़बरदस्त होते हैं कि दांत पे दांत लगने की वजह से जीभ कट जाती है, जीभ से खून आने लगता है मुंह से और ये प्रॉब्लम्स होते हैं। वो बेहोश रहने के बाद फिर एक पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे में उनको होश आता है, लेकिन होश आने के बाद भी उनको ये समझ नहीं आता है कि हम कहाँ हैं, क्या आजू बाजू हो रहा है, मुझे क्या हो गया था, मैं कहाँ हूँ। और कभी-कभी कपड़ों में ये लोग पेशाब यानी यूरिन पास कर देते हैं, ये भी उनको समझ में नहीं आता है। तो इसको कहते हैं पोस्ट इक्टल कन्फ्यूजन। ये काफ़ी लोगों में आफ्टर फिट्स होता है। इसके साथ साथ आ, कुछ लोगों में फिट्स आने वाली होती है तब उनको ऐसा सेंसेशन होता है कि अब मुझे फिट आने लगती है, वो रेस्टलेस हो जाते हैं, घबराहट शुरू हो जाती है या फिर हाथ पैर में मूंगी आने लगती है, हाथ नम हो जाते हैं और उनको टिपिकल वो आ, सेंस होता है कि नहीं अब मुझे फिट आने वाली है। तो ये इसको हम ऑरा कहते हैं। epilepsy के पहले आने वाला सेंसेशन, उसको ऑरा कहा जाता है। तो ये है जनरलाइज seizures के बारे में जानकारी। अब इसका treatment हमको क्यों करना है, ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि treatment और इन्वेस्टिगेशंस क्यों करने हैं, क्या ज़रूरी है। देखिए क्या होता है कि जनरलाइज्ड epilepsy में वो इंसान जो है उस वो बेहोश हो जाता है, उसको कोई सेंसेस नहीं रहते, कुछ पता नहीं होता है। काफ़ी बार ऐसा होता है कि वो बाइक चला रहा होता है या फिर स्विमिंग कर रहा होता है या खाना बनाना बना रहा होता है या हो, लेडी भी हो सकती है, किसी को भी फिट्स आ सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में वो एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। एक मेरे पास फीमेल आई थी सत्रह अठारह साल की, उसको फीट का प्रॉब्लम था, treatment चल रहा था लेकिन उसको उस बीच में बीच में फीट आती ही रहती थी। सडनली उसको फीट आई, वो रोटी सेक रही थी और उसका हाथ आ, उस चूल्हे में चला गया, छोटे से गांव से थी, चूल्हे में चला गया और उसको पता ही नहीं। लेकिन जैसे वो धड़म से नीचे गिरी, उसकी माँ को आवाज़ आया और उसने बाहर आके किचन में देखा, फिर पता चला कि उसका हाथ तो जल रहा था, लिटरली जल रहा था। तो उसकी माँ ने फट से उसको बाहर खींचा। अब फॉर्चुनेटली बोले या अनफॉर्चुनेटली, लेकिन उसका सिर्फ हाथ ही जला, बाकी उसको कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन कुछ भी हो सकता था। तो देखिए कितना जानलेवा साबित हो सकता है, जबकि ये बीमारी पूरी तरह अच्छी हो सकती है, लेकिन treatment ना मिलने की वजह से जान जा सकती है। तो अब इसका इन्वेस्टिगेशंस और treatment का पार्ट, इन्वेस्टिगेशंस में क्या है कि जैसे मैंने कहा कि फिट के अलग-अलग रीजंस हैं, जैसे ट्यूमर होना या फिर खून की गांठ की वजह से होना, एक्सीडेंट होना, इन्फेक्शन होना। तो इसकी वजह से अगर फिट्स आ रही है तो पूरा पहले इन्वेस्टिगेट, पहले हिस्ट्री लेना चाहिए कि फिट्स कब से आ रही है, क्या क्या प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, और फिर डिटेल हिस्ट्री लेने के बाद अगर आपको ऐसा लगता है कि सिटी एमआरआई, खून की जांच, पूरा सब इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, तो करने के बाद एमआरआई का रिपोर्ट में अगर निकल गया ट्यूमर या ब्लड क्लॉट या फिर कुछ इन्फेक्शन, तो बात वहीं फिर आ, उसमें ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ सकती है या फिर एंटीबायोटिक्स देने की ज़रूरत पड़ सकती है या फिर medicine जो भी रिलेटेड है वो उसका treatment करना ज़रूरी है। तो उससे वो वैसे ही खुद से ही कंट्रोल में आ जाएगा। लेकिन अगर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, सिटी एमआरआई नॉर्मल है, ईईजी नॉर्मल है, सब जांच नॉर्मल है, लेकिन फिर भी फीट का बीमारी है, तो उसे एंटी एपिलेप्टिक्स शुरू करने चाहिए। एंटी एपिलेप्टिक्स अलग अलग प्रकार के हैं और उससे तीन साल कम से कम लेना, जैसे डॉक्टर ने एडवाइस किया है वैसे लेना बहुत ज़रूरी है। जैसे हम रोज़ सांस लेते हैं वैसे ही दवाई लेना ज़रूरी है। अगर एक भी मिस हो गई तो वापस फिट आने के चांसेस होते हैं, और फिट आने के बाद हमको वापस तीन साल तक वो दवाई का कोर्स करना पड़ेगा। दवाई एक बार शुरू की कि तीन साल में एक भी बार अगर फिट नहीं आई तो हम धीरे धीरे उस दवाई को कम कर सकते हैं।
तो ये थी treatment के बारे में जानकारी। अब उसमें एक मुख्य पॉइंट ये है कि अगर फिट आपको आती है तो क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। जनरली जिन लोगों को फिट आती है उन्होंने अपना टाइम टेबल रेगुलर रखना चाहिए, ज़्यादा स्ट्रेसफुल काम नहीं करना चाहिए, खाना एक्सरसाइज रेगुलर रखना चाहिए, ज़्यादा एक्सरसाइज भी नहीं करनी चाहिए, ज़्यादा ट्रैवल नहीं करना चाहिए। खुद अगर बाइक चला रहे हो तो अगर आपको फिट बिल्कुल ही बंद हुई हो तो ही आप चलाएं, वरना आप किसी को साथ लेके जाए या ट्रांसपोर्ट यूज़ करें, खुद ना चलाएं। स्विमिंग अगर कर रहे हो तो स्विमिंग से भी आ, लोगों को बता के रखें आजू बाजू कि मुझे ऐसा प्रॉब्लम है, और ज़्यादातर अवॉइड ही करें। खाना बनाना भी अवॉइड करें अगर तकलीफ़ है तो। अगर पूरी तरह बंद हो चुका है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके साथ साथ अगर लाउड म्यूज़िक के पास आप खड़े हो तो वो भी एक ट्रिगर हो सकता है, या सन यानी अगर बहुत ज़्यादा लाइट है तो लाइट में भी अगर आप ज़्यादा खड़े रहो तो भी आपको फिट आने के चांसेस हो सकते हैं। तो ये सब थी फिट्स यानी seizure disorder या epilepsy के बारे में जानकारी। ये अगर जिन लोगों के लोगों को हो रहा है, अगर आपके आसपास ऐसे कोई लोग हैं, आपके फैमिली में लोग हैं और उनको पता ही नहीं है कि ये फिट्स का प्रॉब्लम है, तो आप उनको बताइए, ये वीडियो बताइए, उनको समझाइए और treatment के लिए लेके जाइए, ताकि उनको भी treatment मिले और वो अपने लाइफ में अच्छे से हैप्पीली रह सके। आपको और इसके बारे में जानकारी चाहिए हो तो आप हमारे Kelkar Tulankar psychiatry nursing home के कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा नंबर है nine five zero three three zero nine six one nine. आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैक्सिमम लोगों तक ये जानकारी पहुंचाने के लिए मदद कीजिए। धन्यवाद।